एक वक्त में मलाइका खान परिवार की बहू हुआ करती थी। सवाल का जवाब खुद अर्बाज ने एक इंटर्विव में दिया था। जिसके बाद मलाइका कहती हैं मुझे पता है हमारे लिमिट्स क्या हैं। मुझे पता है सेंशुलिटी और वल्गेरिटी में क्या अंतर होता है। यही वजह है मैंने कभी लाइन क्रॉस नहीं की। मैं एक ऐसी एक्टरिस हूँ जिसे इन सभी चीजों के बारे में पता है। मैं कोई बेवकूफ नहीं हूँ। मैं कभी लोगों को हमारे उपर उंगले उठाने का मौका नहीं देती। हम ऐसे बिजनिस में हैं कि हम सभी को संतोष्ट तो बिल्कुल नहीं कर सकते। बता दें कि एक बार मलाइका ने करण जोहर के शोग कौफी विद करण में बताया था कि वो अरवास को देखते ही उन पर अपना दिल हार बैटी थी। और सोच लिया था कि मैं शादी इससे ही करूँगी। मलाइका ने कहा था मुझे गर्व है कि मेरा नाता इंडस्ट्री के सबचे बड़े परिवारते हैं। अगर मैं शारुखान के साथ परदे पर डांस कर सकती हूँ तो घर में सल्मान खान है। मेरा ससुराल बिल्कुल मेरे घर जाता है। जहां मुझे कभी किसी चीज की कोई दिक्कत नहीं हुई। किसी भी काम को करने के लिए अरबाज या परिवार के किसी सद्द से ने मुझ पर कभी कोई दवाब नहीं डाला। इसलिए मेरी यही ख्वाहिश है कि अगर मैं दोबारा कभी जन्म लेती हूँ तो फिर मैं इसी घर में शादी करूँ। बता दें अरबाज ने साल 1998 में मलाइका अरोडा से शादी की थी। शादी के 19 साल बाद 2017 में दोनों का तलाक हो गया। हाला कि मलाइका ने तलाक के बाद आज तक अपने ससुराल वालों पर कोई भी इलजाम नहीं लगाया। अरबाज और मलाइका का बेटा आज भी एक्पर्स के साथ रहता है और अपने पापा से मिलता है। मलाइका ने कभी भी अपने बेटे को अर्वाज से मिलने को नहीं रोका मलाइका और अर्वाज की शादी बले ही तूट गई हो लेकिन दोस्ती आज भी बरकरार है वैसे मलाइका अरजुन कपूर को डेट कर रही है कई बार दोनों को साथ में स्पॉर्ट किया गया है नारी से जुड़ी मोर अपडेट्स के लिए हमारे इंस्टेग्राम को फॉलो फेस्बुक को लाइक और यूट्यूब चानल सब्सक्राइब करना ना भूले